अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो आप? मैं हूं Wasif Ansari, welcome to my channel Kiran Fashion Inn. तो दोस्तों आज हम आपके लिए बहुत ही प्यारा Neck Design लेके आए हैं। तो सबसे पहले ये हमने बुकरम का पीस लिया है, ठीक है। इस पीस के अंदर हमने साढ़े तीन इंच का ऊपर से निशान लगाया, फिर एक सवा इंच का हमने स्पेस दे दिया और निशान लगाया। गले का जितना रखना है डीप आठ इंच, तो हमने आठ इंच का निशान लगा दिया और लास्ट सत्रह इंच तक, साढ़े सत्रह इंच तक अब निशान लगा लेंगे। अब जो हमने पहले निशान लगाए थे ऊपर के गले के, उसके ऊपर हमने अपने गले के ऊपर लकीर खींच दी आठ इंच के ऊपर, ठीक है। अब हमने नीचे से सवा इंच रखा, ये एक निशान लगाया। अब यहाँ से भी सवा इंच रख के निशान लगाएंगे, ये दो निशान लगा दिए। इन दोनों निशानों को हम मिला लेंगे नीचे से लेके ऊपर तक, ठीक है। ये निशान मिला लिए। अब जो बिल्कुल नोक आती थी, जितना हमें गला तैयार चाहिए था, उस नोक से सीधी लकीर खींचेंगे और जो ऊपर से हमने एक्स्ट्रा निकाला था उसको और इसको लकीर को नीचे दोनों को मिला देंगे। अब नीचे आएंगे, नीचे भी एक निशान लगा लेंगे। ये हमारे गले का निशान लग गया पूरा। अब यहाँ पे हल्का सा शेप दे देंगे क्योंकि ये चकोर हो जाएगा, इसके अंदर जो हमारा डिज़ाइन है वो अच्छा नहीं बनेगा, तो इसको हम हल्का सा शेप देंगे। ये शेप मैंने दे दिया, इसको डार्क करके भी दिखा दिया आपको ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। अब मैं अपने गले गले की जो है नेक की कटिंग कर रहा हूँ। ये हमारा नेक कट हो रहा है, ठीक है। तो ये हमने नेक को कटिंग कर लिया। जो अंदर वाला पीस है उसको वेस्ट नहीं करना, ये काम का है, इसको रखेंगे संभाल के। पहले गला पूरा कटिंग कर लेंगे, अंदर वाले पीस को संभाल के रख लेंगे। आगे जाके मैं आपको बताऊंगा कि इससे क्या काम लेना है हम हमने तो अंदर वाले पीस को संभाल के रखना है, ठीक है। मैं दोबारा बता रहा हूँ, अंदर वाले पीस को फेंकना नहीं, संभाल के रखना। एक इंच का स्पेस देंगे। ये प्रकार ले लिया मैंने, ठीक है। तो ये प्रकार के अंदर एक इंच का स्पेस दिया और ये एक दायरा बना लिया, ठीक है। रिंग बना लेंगे हम इसका। ये निशान उठा लिया मैंने। अब इस निशान के हम कटिंग करेंगे। ये देखें, ये हम एक इंच का जो हमने दायरा लिया था, ये तकरीबन टू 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 इंच का दायरा बनेगा चारों तरफ से नापने पर। खाकी कागज़ ले लेंगे, किसी भी बुक वाले की दुकान पर जाएंगे, उसको आप बोलें खाकी कागज़ दे दो, तो वो खाकी कागज़ आपको ये दे देगा। तो ये खाकी कागज़ आपने ले लेना है और इसके ऊपर हमने चकोर चकोर खाकी कागज़ के पीस कटिंग कर लिए हैं। जो हमने दायरा कटिंग किया था कागज़ के ऊपर रिंग, उसके ऊपर हमने खाकी कागज़ पे निशान लगाना है। तो ये जितने भी खाकी कागज़ हैं इन सबको हमने जो कट किए हुए हैं एक बराबर, इन सब पे हमने दायरे के निशान उठा लेंगे। ये ऑर्गेन्जा का पीस लिया हुआ है मैंने, ठीक है, ऑर्गेन्जा फैब्रिक है, इसको भी खाकी कागज़ के हिसाब से कट कर लेना है। ये देखें, ये हमने सारा फैब्रिक कट कर लिया है। अब दायरे से आधा इंच से ऊपर थोड़ा दायरे से स्पेस देके हमने यू एच यू लगानी है। ये यू एच यू ले लें मार्केट से, ये हमारे पास बड़ी वाली यू एच यू की बोतल है। आप यू एच यू करके किसी भी हार्डवेयर की दुकान पे जाके बोलेंगे तो आपको आराम से मिल जाएगी। तो वो यू एच यू से आप इस पर थोड़ी थोड़े से यू एच यू लगाएंगे और ये सारे फैब्रिक को चिपका देंगे खाकी कागज़ पे। एंकर थ्रेड लेंगे, बाबिन के अंदर भरेंगे एंकर थ्रेड को, ठीक है। बाबिन के अंदर लगाने के बाद हल्का सा इसके नट को लूज़ कर देंगे, ठीक है। ये लूज़ कर दिया हमने ताकि जो हमारा एंकर थ्रेड है वो अच्छे तरीके से लग जाए, उसमें दाना नहीं बने।
और ऊपर वाले धागे को जो है वो टाइट कर देंगे जो ऊपर से जो आता है, ठीक है। अब ये इस दायरे पे स्लो स्लो मशीन को घुमाएंगे, बिल्कुल फिनिशिंग के साथ सिलाई लगाएंगे। ये नहीं कि मशीन भगा दी और धड़ाधड़ आगे पीछे कर दिया, खाकी कागज़ एक तरफ हो जाएगा और जो हमारा फैब्रिक है वो एक तरफ हो जाए। तो मशीन को बिल्कुल हल्के हाथ से चलाना है, ऐसा नहीं करना आपने कि खाकी कागज़ भी फट जाए। दायरा, दायरे पर डबल सिलाई लगानी है। ये देखें मैं अब डबल सिलाई लगा के दिखा रहा हूँ। तो बिल्कुल हल्के हाथ से करना है, पता लगे मशीन भगाने के चक्कर में कागज़ भी फाड़ दिया और ऑर्गेन्जा का भी बेड़ा गर्क कर दिया। तो ऐसा नहीं करना आपने। तो सारे दायरों पे इस तरीके से आपने सिलाई लगानी है। अब ये देखें इसको फाड़ कितने आराम से रहा हूँ मैं कागज़ को, ये देखें इसी तरीके से आपने निकालना है। इसमें भी कोई वो जल्दबाजी नहीं करनी और पीस को ख़राब नहीं करना। अच्छे तरीके से हल्के हाथ से आपने कागज़ को निकालना है। का-, काइया ले लेंगे, काइये को गर्म करेंगे। गर्म करने के बाद इसको बिल्कुल हल्के हल्के से धागे की तरफ से घुमाते जाएंगे और ये आपका ऑर्गेन्जा बिल्कुल सिंपल तरीके से निकल जाएगा। तो इस तरीके से ये सारे ऑर्गेन्जा को आपने निकालना है अपने फैब्रिक को। और जो हमारा नीचे की तरफ से सिलाई आ रही थी उसको थोड़ा सा नीचे की तरफ करके काटेंगे ताकि हमें पता रहे कि हमारे धागों की जो जोड़ है वो कहाँ पर है, क्योंकि हमने जोड़ को नहीं लेना अपने डिज़ाइन के अंदर। तो इस तरीके से ये अपनी कटिंग करना है सारा, ठीक है। अब आपने जो अंदर वाला पीस लिया हुआ था इसके बिल्कुल नोक पर ना, बिल्कुल साइड पर, ज़्यादा यू एच यू नहीं लगानी, हल्की सी लगानी है, ठीक है। बिल्कुल मामूली सी यू एच यू लगानी है कि आपका ये बैठ जाए फैब्रिक, क्योंकि हमने बाद में इस पीस को हटाना भी होगा। ज़्यादा फैब्रिक यू एच यू लगा देंगे आप तो उससे होगा कि आपका पूरे डिज़ाइन पे नज़र आएगा यू एच यू, और ऑर्गेन्जा क्योंकि हल्का है, बिल्कुल लाइट है, तो डिज़ाइन में नज़र आएगा तो आपका पीस बिल्कुल ख़राब हो जाएगा। बिल्कुल लाइट लाइट से यू एच यू लगाना है। और अगर आपके फैब्रिक के ऊपर यू एच यू नज़र आता है तो इसका भी एक हल है, आप थिनर लगा लेंगे, अल्कोहल बोलते हैं उसको, तो उससे भी आपका ये रिमूव हो जाता है यू एच यू, ठीक है। तो आपने नीचे गले के लास्ट तक आने के बाद, जहाँ पे नोक बननी है गले की, वहाँ तक आने के बाद आपने दूसरे साइड पे मुखालिफ सिमत पे एक रिंग लगाना है अपना, फिर उस तरफ एक रिंग लगाना है। और इसी तरीके से जैसे आपको वीडियो के अंदर नज़र आ रहा है कि मैं किस तरीके से कर रहा हूँ, इसी तरीके से आपने एक, एक रिंग इधर लगाना है, एक रिंग इधर लगाना है, ऐसे आपने सेटिंग करते जाना है रिंगों की। और आपने इस चीज़ को नोट ये करना है कि अगर आपकी समझ में नहीं आए तो आप यहाँ पे आके वीडियो को स्टॉप करें, अपना रिंग लगाएं, फिर वीडियो चालू करें, फिर वीडियो को रिंग लगाएं, फिर वीडियो को स्टॉप करें। इस तरीके से भी आप कर सकते हैं कि वीडियो को स्टॉप स्टॉप करके आप ये अपने रिंग लगा सकते हैं, ठीक है। बस यहाँ पर ही थोड़ा सा मुश्किल है अपने रिंगों की सेटिंग किस तरीके से करनी है, बाकी पूरा गला आसान है, बहुत ही इजी गला है और बहुत ही खूबसूरत है, क्रिएटिव गला है, बिल्कुल न्यू गला। आपने ये, ये डिज़ाइन का यूट्यूब पे गला देखा भी नहीं होगा, क्योंकि ये डिज़ाइन मैंने ख़ुद से क्रिएट किया है अपने दिमाग के अंदर, तो और इसको बाद में मैंने फैब्रिक पे उतार दिया। तो ये देखें, पहले मैंने गले को इमेजिन किया, इमेजिन के अंदर मेरे को लगा कि बहुत अच्छा लग रहा है इमेजिन, तो उसको फिर मैंने फैब्रिक पे उतारा है।
तो आप ज़रूर बताइएगा आपको गला लगा कैसा बनने के बाद। तो आप ये देखेंगे, ये सिलाई लगाएंगे, जो हमारा एक्स्ट्रा फैब्रिक निकल रहा था उसके ऊपर हम सिलाई लगाएंगे और जो हमारी बुकरम है उसको नहीं दबाएंगे, बल्कि बुकरम से भी एक सूत आगे की तरफ करके सिलाई लगाएंगे, क्योंकि बुकरम जब हम गले के अंदर फिक्स करेंगे तो बुकरम पे सिलाई नहीं लगनी चाहिए। ये आपने कपड़ा ले लेंगे, ठीक है, तीन इंच का चौड़ा कपड़ा लिया है मैंने, और इसको हम ये इस तरीके से ये देखें बढ़ती हुई पट्टी की तरीके से लगाएंगे ताकि हमारा गला बिल्कुल पक्का बने पीछे की तरफ से। और बाद में हम बुकरम को हटाएंगे, वो भी दिखाएंगे आपको कि बुकरम किस तरीके से हटानी है। तो आपने वीडियो को स्किप स्किप करके मत खेलना वीडियो के साथ, तो आप वीडियो को अच्छे से देखते रहना, तो आपको ये समझ में फिर परफेक्ट आएगा। तो वैसे ही मैंने आपके लिए वीडियो को बिल्कुल मेन मेन चीज़ें बताई हैं, तरीके के साथ बनाया है, बहुत मेहनत के साथ, ताकि आपका कीमती वक्त ज़ाया नहीं हो। इस बात को मद्देनज़र रखते हुए वीडियो को अच्छे तरीके से स्टडी करके बनाया है। तो ये देखें, अब दूसरी तरफ भी मैंने बढ़ती हुई पट्टी लगा दी, गले को चिपका लिया है। गले को चिपकाने के बाद साइड से फोल्ड कर दिया है इसको। इसको फोल्ड करने के बाद हल्की हल्की सी यू भी लगा ली मैंने। तो ठीक है, अब गले को सीधा कर लेंगे। जो हमने पीस तैयार किया हुआ था दोनों तरफ पट्टियाँ लगा ली थी हमने, इनको प्रेस लगा लिया है मैंने। सिर्फ पट्टियों पे प्रेस मारी है क्योंकि बुकरम लगी हुई है। अब जहाँ पे हमारा ये सिलाई आएगी उस जगह हल्की हल्की सी यू एच यू लगा रहा हूँ मैं, ठीक है। ये देखें आप, बुकरम के बिल्कुल किनारे के ऊपर ना ये हमारा गला गले का जो फैब्रिक है वो बैठ रहा है बिल्कुल किनारे के ऊपर, बुकरम पे नहीं बैठ रहा है ये। बुकरम पे सिलाई भी नहीं लगेगी वरना बुकरम निकलेगी भी नहीं। अभी बुकरम निकालनी भी नहीं है क्योंकि अभी बुकरम निकाल देंगे तो आपके फैब्रिक ऊपर नीचे हो जाएगा। अब क्या करना है, आपने यू चिपका ली, पीछे की तरफ पलटेंगे। अब फैब्रिक जो है पहले गला नापेंगे। गला हमने आठ इंच रखा था तो आठ इंच के ऊपर एक निशान लगाएंगे, ठीक है। इसको एक सीधा निशान भी लगा लेंगे ताकि फैब्रिक टेढ़ा नहीं लगे, बिल्कुल सीधा फैब्रिक लगे। तो इसका मैंने निशान लगा लिया, ठीक है। तो ये यहाँ से दोनों निशानों को भी नाप रहा हूँ मैं तसल्ली के लिए। अब ये पट्टी के पीछे मैं यू एच यू लगा रहा हूँ और इसके पीछे सिंगल फैब्रिक लगाऊंगा, डबल फैब्रिक नहीं लगाऊंगा, कपड़ा बहुत मोटा हो जाएगा, गला ख़राब हो जाएगा। सिंगल फैब्रिक को मैंने एक तरफ से ऊपर से फोल्ड कर लिया है और अब मैं इस पर चिपका रहा हूँ। अब इसको कच्चा भी नहीं रहने दूँगा। अब ये देखें, ये मैंने पीछे पट्टियों के पीछे इसको चारों तरफ से पलट दिया, नीचे से भी पलट दिया। अब मैं इसके ऊपर तुरपाई भी करूँगा बाद में, मगर अभी मैं लगाता हूँ पहले सिलाई। ये हमारी लग रही है सिलाई फैब्रिक के ऊपर, ठीक है। तो इस तरीके से आपने सिलाई लगा लेनी है। और ये देखें बिल्कुल किनारे की सिलाई लगेगी। अभी भी हम बुकरम नहीं खींचेंगे, इसके पीछे पहले तुरपाई करेंगे। ये तुरपाई हो रही है, पूरी तुरपाई कर देंगे और ये बिल्कुल पक्का हो जाएगा। पीछे की तरफ से भी हमारे ऑर्गेन्जा के पीसीस भी नज़र नहीं आ रहे। फिनिशिंग देखें आप पीछे से कितनी अच्छी आ गई। अब ये मैं बुकरम को खींच रहा हूँ, हल्के हाथ से खींच रहा हूँ बुकरम को। बुकरम खींचेंगे और नीचे वाले रिंग के ऊपर ना आप हल्के हल्के से टाँके भी लगा सकते हैं, ठीक है। मैंने बुकरम पूरी खींच ली है, नीचे वाले रिंग के ऊपर हल्के हल्के टाँके भी लगा लें ताकि ये एक ही तरीके से बैठे रहें। तो दोस्तों गला कितना खूबसूरत बन गया। बनने के बाद देख लें आप। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, चैनल पे नए आने वाले चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। इंशाल्लाह मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।